दोस्तों नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगा azalea plant के बारे में। azalea plant आप मार्केट से ख़रीद के ला रहे हैं तो इस वीडियो को अवश्य देखें, क्योंकि इसके बारे में जानकारी रखना बहुत ही ज़रूरी है। आप यदि इसके बारे में, पौधा के बारे में जानकारी नहीं ले रहे हैं और पौधा को घर पर ला के रख दे रहे हैं तो इसमें जब तक जो इसमें कंपोस्ट है, जो खाद है, उससे फूल होगा, लेकिन बाद में यह ख़राब होने लगेगा। तो दोस्तों इसके लिए ज़रूरी होता है कोई भी बायो कंपनी का इंसेक्टिसाइड यदि आपके पास है, इसका नाम है किलर सेवन ज़ीरो सेवन, इसके जगह पर आप दूसरा भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसमें लिखा हुआ है ऑर्गेनिक बायो इंसेक्टिसाइड। तो आपको यह डब्बा बहुत ही छोटा डब्बा है, इसको आपको थोड़ा कोई भी ऑर्गेनिक थोड़ा कॉस्टली होता है दोस्तों, इसका दाम एक सौ बीस पच्चीस के लगभग आएगा। और यहाँ पर हम दिखा रहे हैं, आपको दिखा दे रहे हैं कि आपको जो समझ में आए, जो अच्छा लगे। इसका नाम है काका, ये भी ऑर्गेनिक ही है दोस्तों, इसको भी आप दे सकते हैं। दो में से कोई आप एक ही दीजिए। तो इसको हम इसमें अपने पौधे में यूज किए हैं, गुलाब के अंदर भी यूज किए, इसमें भी यूज किए, तो बहुत ही अच्छा रिपोर्ट दिया। और इसमें काका में होता क्या है, आपको इसमें कुछ विटामिन्स भी है आपका पौधा के लिए और इंसेक्ट के लिए भी है। कोई भी इंसेक्ट, कीड़ा मकोड़ा, कोई भी ऐसा कुछ पत्ता के ऊपर लगा है तो वो हट जाएगा और बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा पत्ता इसका। तो दोस्तों इसको खाद के बारे में हम बोल दें, यहाँ पर हम जो दे रहे हैं यह है वर्मी कंपोस्ट। तो वर्मी कंपोस्ट आपके पास नहीं है तो आप पत्ता का भी खाद दे सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा काम होगा। और इसके अलावा दोस्तों यह जो देख रहे हैं बोन मिल है, यानी कि मवेशी के हड्डी द्वारा जो बनता है खाद, इसको करीब आप ज़्यादा से ज़्यादा दस से पंद्रह ग्राम दीजिए। और ये वाला तीसरा जो खाद है यह है नीम का खली। दोस्तों इसको देने का ज़रूरत पड़ता है क्योंकि हमारा मिट्टी के अंदर में ऐसा कुछ फंगस जल्दी नहीं बने, कोई ख़राबी ना आए, तो इस वजह से हम लोग देते हैं नीम को खली को। और इसके अंदर आपको plant के लिए बहुत ही अच्छा पोषक तत्व भी पाया जाता है, जिससे कि आपका पौधा बिल्कुल ही सही रहे और समय पर फूल आए, और बहुत सारा फ़ायदा है इसका नीम का खली का। दोस्तों इसके अलावा जो हम दे रहे हैं यह सरसों का खली है। सरसों का खली कहीं भी आपको मिल जाएगा, बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और ज़्यादा दाम नहीं होता इसका, तीस से पैंतीस रुपये किलो होता है। तो इसको ज़्यादा नहीं देने का रहता है आपको। पौधा के अंदर में इस तरीके का पौधा है तो आप एक से डेढ़ चम्मच दीजिए, उससे ज़्यादा नहीं दीजिए। और इसको कितने दिन बाद बाद देना है इस बात का ध्यान रखना है आपको। हम जो दिखाएँ कंपोस्ट, नीम का खली, बोन बोन मिल और सरसों का खोल, आपको इस पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा महीने में एक बार देना है, उससे ज़्यादा नहीं देना है। और बरसात के मौसम में जब बारिश ज़्यादा होने लगे तो ज़्यादा कंपोस्ट या कोई भी खाद ज़्यादा कुछ नहीं देना है।
और इस यहाँ पर एक चीज़ हम आपको दिखा दें दोस्तों, ये देख रहे हैं, यह है फंगिसाइड। यह साफ कंपनी का फंगिसाइड है। तो फंगिसाइड का महीना में एक बार देना बहुत ही ज़रूरी होता है और बरसात के मौसम में इसको आपको दो बार देने पड़ेगा। इस तरीके से चाय वाला चम्मच से एक चम्मच पौधा के चारों तरफ किनारे दीजिए और इसको आप मिलाइए। तो होगा क्या, आपका पौधा के अंदर में जड़ में किसी प्रकार का फंगस नहीं लगेगा और इसका जड़ जो होता है बहुत नाजुक होता है। दोस्तों इस बात का ध्यान रखना है, बहुत पतला होता है इसका जड़। तो इसमें थोड़ा भी फंगस लगेगा तो आपका पौधा ऊपर से पत्ता जो है पीला होने लगेगा या काला होने पड़ने पड़ने लगेगा, तो ख़राब होने लगेगा। तो इस बात का ध्यान रखना है। इसके ऊपर आपको कोई भी फंगिसाइड विविस्टन हो उसको भी आप दे सकते हैं, या साफ कंपनी का भी अच्छा ही काम कर रहा है। और दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं कली आ रहा है। इसमें होता क्या है, इस पौधा के अंदर में आपका पौधा का ब्रांच जब पुराना होने लगेगा, जितना ही पुराना होगा तो इसमें फूल बनना शुरू होगा, कली बनना शुरू होगा। दोस्तों आप देख सकते हैं जहाँ तहाँ जहाँ पुराना ब्रांच हो रहा है वहाँ पर कली बन रहा है और ये जो नया ब्रांच है उसमें अभी अब बनेगा। लेकिन इसमें एक बार आपका फूल यदि आपका पौधा में आ गया तो फूल आपका गुच्छा में आने शुरू होगा और वो आस्ते आस्ते करके आते ही रहेगा। मार्च महीना तक आपको दिसंबर से लेकर के दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च का 10-12 तारीख तक आपको फूल थोड़ा ज़्यादा देता है। और उसके बाद यह मार्च के बाद जब ज़्यादा अप्रैल जब महीना आ जाएगा तो इसका फूल थोड़ा कम जाएगा। तो दोस्तों मार्च का 10-12 तारीख के बाद तो मौसम थोड़ा गर्म हो जाता है, तो इस कारण गर्म के कारण इस पौधे को बचाने का तरीका आपको देखना होगा, क्या करना होगा। आपके पास कोई बड़ा सा पौधा है तो उसके छाया में इसको रखिए, जिससे कि धूप जो है छन करके आए। डायरेक्ट सनलाइट इसके ऊपर लगेगा तो आपका पौधा का पत्ता जो है जलेगा और पौधा भी ख़राब हो सकता है। इस बात का ध्यान रखना है। आपको गर्मी से बचाना है। जितना आपको इसको बरसात से खतरा नहीं है तो दोस्तों इसको गर्मी से खतरा है। तो इसलिए आपके पास यदि शेड हो तो शेड के साइड में रखिए, वो भी सही है। थोड़ा बहुत धूप लगेगा सुबह के एक दो घंटा का तो उसमें आपका पौधा बिल्कुल ही हेल्दी रहेगा और फूल भी सही देगा। और इसके पानी के बारे में दोस्तों बोल दें, जब भी मिट्टी सूखे ऊपर की तरफ से एक दो इंच तो इसमें आप पानी दीजिएगा। और यहाँ पर हम जो दिखा रहे हैं लाल वाला यह खाद, दोस्तों आपके पास यदि एन पी के उन्नीस उन्नीस या एन पी के बीस बीस हो तो उसको आपको एक लीटर पानी में ज़्यादा नहीं, दो ग्राम, डेढ़ से दो ग्राम, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। डेढ़ से दो ग्राम एक लीटर पानी में घोल करके आप इस पौधा में दे सकते हैं। किंतु ज़्यादा जब गर्म पड़ने लगेगा उस समय इसको नहीं देना है। आपको बारिश जब ख़त्म हो जाए तो नवंबर महीना, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च आधा, पंद्रह मार्च, उसके बाद इसको नहीं देना है।
क्योंकि इसको गर्म के मौसम में कोई भी रासायनिक खाद पौधा के लिए ख़तरनाक हो सकता है। आप कोशिश करिए जो हम आपको ऑर्गेनिक दिखाएँ वही चीज़ को देना है, और वो भी जब तक बारिश नहीं हो रहा है तभी तक। जब बारिश होने लगेगा तो उसके बाद आपको क्या चीज़ देना है, इसके अंदर आप सिर्फ जो कंपोस्ट है कंपोस्ट दे सकते हैं, और आपके पास यदि सीवीड हो ग्रेनुअल तो उसको आप एक चम्मच दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम जो कंपोस्ट और खाद fertilizer जो भी दिए उसका पाँच दिन के बाद का हमारा पौधा का यह रिजल्ट है। हमारा पौधा बिल्कुल ही सही है। यहाँ पर पौधे के अंदर में कोई भी पत्ता या ब्रांच के ऊपर कोई भी खराबी नहीं है। तो दोस्तों कोशिश करना है नेचुरल ही खाद दीजिए अपने पौधे के अंदर, रासायनिक कम देने की कोशिश करिए। रासायनिक के पक्ष में हम नहीं जाएंगे, क्योंकि रासायनिक देने से इस पौधे के ऊपर खतरा रहता है, क्योंकि इसका जो होता है पीएच लेवल थोड़ा भी इधर उधर होगा और इसका जड़ जो है बहुत नाजुक होता है। जड़ हम आपको दिखा चुके हैं, इसके जड़ के ऊपर रासायनिक खाद का थोड़ा भी इफेक्ट आएगा तो ख़राब हो जाएगा। तो इस बात के वजह से दोस्तों इसको बचाना है कि नेचुरली खाद दीजिए इसके अंदर में। और तो दोस्तों हमको उम्मीद है इस वीडियो को देख कर के आपको अपने azalea plant को बचाने का बिल्कुल ही जानकारी मिलेगा और आप अपने plant को अच्छा से रख रखाव करने सकेंगे, बचाने सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।